आज हम बनाने जा रहे हैं मटर बिरयानी। ये मैंने ये आधी किलो मटर छील कर लिए हैं, छील लिए हैं और आधी किलो के लगभग ही मैंने चावल लिए हैं, जिन्हें धोकर सोक करने के लिए आधे घंटे के लिए रख दिया था। ये सोक हो चुके हैं। एक छोटी प्याज मैंने काटी है ये, इसमें आधी प्याज मैंने ये काट ली है, इसे मैं अभी भगोने में डालूँगी और आधी प्याज का यूज़ मैं बाद में करूँगी। ये आधा नींबू लिया है, दो मिर्च ली हैं और आधा टमाटर लिया है। ये इधर हमारे सूखे मसाले हैं, आधा ये दो पत्ते हमने तेजपात के लिए हैं, तीन छोटे पत्ते हैं। अगर आप बड़ा पत्ता ले रहे हैं तो एक भी ले सकती हैं। और ये तीन छोटी इलायची ली हैं, वो खुशबू में यूज़ होंगी। और चार ये मैंने लौंग ली हैं, एक छोटा दालचीनी का पीस लिया है, आठ दस दाने काली मिर्च के लिए हैं और हाफ़ टेबल स्पून मैंने जीरा लिया है। ये थोड़ा स्वाद के अनुसार नमक लिया जाएगा। आइए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। ये मैंने डेढ़ इंच के लगभग अदरक का पीस लिया है और आठ दस के लिए मैंने लहसुन के लिए हैं, जिनका पेस्ट कर लिया है और ये इतना हुआ है। ये केवड़ा लिया है और ये मैंने लिया है जर्दे का रंग, जो कि हम बाद में इसमें रिफाइंड डाला है और उसको उसमें थोड़ा मैंने ये प्याज जो कटा हुआ दो पार्ट में रखा हुआ था, वो वाला मैंने प्याज डाल लिया है। थोड़ा सा इस प्याज को हम सौटे करेंगे। देखिए, ये मेरी प्याज सौटे हो गई है। अब इसमें मैं डालूँगी ये अपने गरम मसाले। इसमें मैंने सारा गरम मसाला, खड़ा गरम मसाला जो लिया था वो डाल दिया है। बहनों, मैं इसमें पिसा हुआ गरम मसाला यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि ये इसको काला कर सकता है इस वजह से। अब इसमें मैं डालूँगी अपना टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट। ये जो दो हरी मिर्च ली थी हमने, इन हरी मिर्चों को हम बड़ा बड़ा कट करके इसी भुनते हुए मसाले में डाल देंगे, जिससे ये इसके साथ थोड़ी पक जाए। आप इसे कुकर में भी बना सकती हैं, लेकिन ये मसाला भुनने तक का प्रोसीजर आपको खुले में ही करना होगा। इसके बाद जब हम चावल डालते हैं, मटर डालते हैं, तब हम इसमें कुकर का ढक्कन वगैरह लगा सकते हैं। मैंने अब हम इसमें डाल देंगे नमक। अपने टमाटर को अच्छे से गलने देंगे। अब डालेंगे हम इसमें अपने मटर।
जब आप चावल लें तो मेरा आपको मशवरा है, एडवाइस है कि आप पहले उन चावलों को किसी कप वगैरह से नाप लें, जिससे जब आप चावल में पानी डालें तो आपको ये पता हो कि मेरे चावल कितने थे, मुझे कितना पानी डालना चाहिए। ज़्यादातर जितने हम चावल लेते हैं, उससे जस्ट डबल हमें पानी डालना होता है। देखिए अब मसाले की पोजीशन ऐसी हो गई है। हमारे टमाटर भी बिल्कुल गल गए हैं इसमें और हमारी जो उसने मसाले ने घी भी छोड़ दिया है। तो ऐसे में अब हम इसमें थोड़ा जो हमें चावलों के लिए पानी डालना है, मैंने इसमें पानी डाल दिया है और अभी इसे मैं एक बॉयल आने तक के लिए गर्म करूँगी। इतने मैं इसे ढक देती हूँ। इतने मैं इसे ढककर पका रही हूँ। हमारा पानी बॉयल हो चुका है। अब इसमें चांस है पानी डालने का टाइम है और वो चावल डालने का टाइम है। चलिए अब इसमें चावल डालते हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब इसे हम पकने तक के लिए बंद करके रखेंगे। इसका नमक बीच में आप लोग चख लेंगे कि आपके स्वाद से थोड़ा इसमें नमक तेज होना चाहिए पानी में, जिससे जब चावल अपना नमक ले लें तो वो इक्वल आपके स्वाद के आ जाए। इसे थोड़ा चलाकर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए, इसकी कंडीशन ये हो गई है। अभी चावल कच्चे हैं और पानी भी इसमें सही है तो मैं इसे 10 मिनट के लिए दोबारा ढककर पका रही हूँ। अब इसकी कंडीशन देखिए, इस तरह की हो गई है। अभी तक हमने इसे मीडियम हाई स्पीड पर बनाया था, गैस की स्पीड हाई थी। अब मैं इसकी स्पीड लो कर दूँगी। अब मैं ये ढक्कन हटा कर देख रही हूँ और ये पूरी तरह से पक चुके हैं। इसके अंदर जो मैंने हाफ़ नींबू लिया था, मैं अब उसको स्प्रे कर दूँगी। इससे ये होता है कि जो हमारे चावल हैं वो खिले खिले रहते हैं, मिक्स और जुड़े जुड़े जो चावल हो जाते हैं वो नहीं होते हैं। इसलिए नींबू का यूज़ करना अच्छी बात है। अगर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं, ऐसी कोई कंपलसरी नहीं है। देखिए, मैंने वही सब चीज़ें आपको दिखाई हैं जो घर में मौजूद होती हैं। हमें एकदम से हौच पौच नहीं होना पड़ता कि ये चीज़ नहीं है, हमें ये चीज़ चाहिए और वो चीज़ चाहिए।
मैं वही सब चीज़ें लेकर बना रही हूँ जो घर में मौजूद हैं। अब हम बनाएँगे इसमें जो जर्दे का रंग है, जर्दे का रंग है, मैं इसको बना रही हूँ। ये देखिए, इतनी सी क्वांटिटी मैं इसमें जर्दे के रंग की लूँगी, एक खाने वाला रंग है। और इसमें मैं फिर केवड़ा जो लिया है हमने, उस केवड़े से खाने में खुशबू आ जाएगी और कलर भी हमारा बहुत अच्छा आएगा। इतना केवड़ा हमने इसमें डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बिल्कुल पानी ऐसा हो गया है, ये इसमें केवड़े का पानी है, इसमें मैंने और किसी तरह का कोई पानी। देखिए मैं इसे एक साइड करके डाल रही हूँ, एक ही साइड डालना है, जिससे जब हम इसको सर्व करने के लिए निकालें तो हम अपना ये तिरंगे झंडे वाले कलर अलग से निकाल सकें। अब मैं इसे दो मिनट के लिए और ढक रही हूँ। या छौंक जिसे आप कह सकते हैं, उसके लिए दो चम्मच तेल लिया है रिफाइंड ऑयल, आप जौन से भी खान उसमें बना रहे हैं वो ले सकती हैं। और ये जो मैंने हाफ प्याज कटी हुई थी वो प्याज ली है और गैस जलाकर इसको बघार को तैयार कर रही हूँ। ये देखिए बघार तैयार हो रहा है। अब हम इसमें ये बघार डाल देंगे और इस तरह हमारी रेसिपी कंप्लीट होती है। अब टाइम है प्लेटिंग का। फ्रेंड्स, ये है रिपब्लिक डे की डिश और अगर आपको ये मेरी डिश अच्छी लगी हो बनाकर जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत इजी डिश है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, गार्डन गाइड, और शेयर और लाइक भी जरूर कीजिएगा। Thank you. मिलते हैं अगली वीडियो में।